आज के छोटे से वीडियो में बात करने वाले हैं Air Blast Circuit Breaker के बारे में कि ये क्या होता है, ये किस तरीके से काम करता है। इसे generally medium to high voltage system में हम यूज़ में लिया करते थे, पर आज के टाइम में आपको इतना ज़्यादा ये देखने नहीं मिलेगा। ज़्यादातर जो है आपको S F six circuit breaker इसके जगह पे देखने मिलेगा। तो भैया ऐसी क्या कमियाँ हैं इसके अंदर जो आपको S F six circuit breaker में जो है वो पूरा हो रहा है और ये कितने प्रकार का होता है, और भी काफ़ी सारी बातें करेंगे। तो अगर आपको ये सारी बातें जानना है तो इस वीडियो को देखते रहिए, आपको कुछ नया तो क्या बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। अब सर्किट ब्रेकर के बारे में तो आपको पता होगा ही, क्योंकि घर में भी जो आपको छोटा सर्किट ब्रेकर देखने मिलता है, वो जो एमसीबी आपने सुना होगा, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, तो वो क्या कर रहा होता है, वो फॉल्ट करंट से आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा होता है। कभी भी शॉर्ट सर्किट होता है या ओवरलोड वाला कंडीशन होता है, जब सर्किट से आपका बहुत ज़्यादा करंट फ्लो हो रहा होता है, तो उस वक्त जो है वो सर्किट को ब्रेक कर देता है, करंट के बहाव को रोक देता है। तो उसी प्रकार से जो है सबस्टेशन में भी बहुत बड़े बड़े सर्किट ब्रेकर्स को हम यूज़ कर रहे होते हैं, जिनका काम ये होता है कि जो फॉल्ट करंट है, मतलब एबनॉर्मल करंट अगर हमारे सर्किट से फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है तो उस वक्त वो सर्किट को ब्रेक कर दे, क्योंकि वो जो एबनॉर्मल करंट है, फॉल्ट करंट है, एक्सेसिवली हाई करंट है, वो आपके सर्किट को नुकसान पहुंचा सकता है। सबस्टेशन में जितने भी उपकरण लगे हुए हैं उनको नुकसान पहुंचा सकता है। तो इसी वजह से हम क्या करते हैं, सर्किट को ब्रेक करते हैं। अब देखिए, जब सर्किट को ब्रेक कर रहे होते हैं ना, तो बहुत ज़्यादा आर्क जनरेट हो रहा होता है। अब इस आर्क को हैंडल करना, इसको ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए जो है हम आर्क क्विंचिंग मीडियम यूज़ कर रहे होते हैं। तो मेजरली जो सर्किट ब्रेकर आपको देखने मिलती हैं वो इसी बेसिस में क्लासीफाई किया जाता है, उसको बांटा जाता है कि भैया किस तरीके से उसके आर्क को हम हैंडल कर रहे हैं, किस तरीके से उसका आर्क को ख़त्म कर रहे हैं। जैसे Air Blast Circuit Breaker की अगर हम बात करें तो वहाँ पे उस आर्क को जो है ना बहुत ही हाई प्रेशर एयर की मदद से जो है उसको क्विंच किया जाता है। S F six circuit breaker की अगर हम बात करें तो वहाँ पे एस एफ सिक्स गैस को यूज़ में लिया जाता है। ऑयल सर्किट ब्रेकर में जो है ऑयल यूज़ में लिया जाता है और वैक्यूम सर्किट ब्रेकर में जो है वैक्यूम की मदद से जो है इस आर्क को जो है हैंडल किया जाता है। अब देखिए, ये जो Air Blast Circuit Breaker है ये काफ़ी पुरानी टेक्नोलॉजी है। 1940 में इसे कमर्शियली हमने पहली बार यूज़ में लिया था। और जब भी हम हाई वोल्टेज की बात कर रहे थे अब थ्री हंड्रेड के वी का, तो Air Blast Circuit Breaker से अच्छा ऑप्शन हमारे पास नहीं था। और ऑलमोस्ट इसको 50 साल तक यानी कि 5 डेकेड तक इसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमने यूज़ में लिया। पर आज के टाइम पे अगर हम बात करें तो हाई वोल्टेज सिस्टम में आपको S F six circuit breaker देखने मिलेगा, क्योंकि बहुत सारी कमियां थी एयर बेस्ड सर्किट ब्रेकर में जो आपका S F six circuit breaker जो है पूरा कर रहा था, उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। पहले हम ये देख लेते हैं कि ये किस तरीके से काम करता है। सबसे नीचे में अगर आप देखोगे तो आपको एयर रिजर्वायर दिखेगा। ये जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हम एयर को, कॉम्प्रेस्ड एयर को रख रहे होते हैं। कॉम्प्रेस्ड कैसे करते हैं, कंप्रेसर होता है जो एयर को कॉम्प्रेस कर रहा होता है, उसके प्रेशर को इंक्रीज कर रहा होता है। बीच में जो है आपको हॉलो इंसुलेटर देखने मिलता है और ऊपर जो है आपका आर्क क्विंचिंग चैम्बर होता है, जहाँ पे एक्चुअली आपका सर्किट ब्रेक होता है और वहीं पे आर्क जनरेट हो रहा होता है। तो जिस वक्त जो है आपका सर्किट ब्रेक हो रहा होता है उसी वक्त ये हाई प्रेशर एयर को जो है छोड़ा जाता है उस आर्क क्विंचिंग चैम्बर में, ताकि उस आर्क को जो है हम कंट्रोल कर सके, उसको क्विंच कर सके, उसको खत्म कर सके। यहाँ पे तीन जो आप हॉलो इंसुलेटर देख रहे हैं ये तीन डिफरेंट फेज के लिए नहीं है, ये सिंगल फेज सिस्टम के लिए ही है। यहाँ पे तीन डिफरेंट आपको ब्रेक पॉइंट्स देखने मिल रहा है, यानी कि जब ये सर्किट ब्रेक कर रहा होगा तो एक ही फेज को जो है तीन डिफरेंट पॉइंट से हम ब्रेक कर रहे होते हैं। और ये आपका दो भी हो सकता है, ये चार हो सकता है, छः हो सकता है, ये डिपेंड करता है कि आप किस वोल्टेज लेवल की बात कर रहे होते हैं। Generally air blast circuit breaker जो है ग्यारह हज़ार से लेकर के आठ सौ केवी तक के सिस्टम के लिए यूज़ में लिया जाता था। और इसके साथ बहुत सारी अच्छी बातें भी थी। जो इंटरप्टिंग मीडियम ये यूज़ में ले रहा था, जो आर्क को इंटरप्ट करने के लिए जो मीडियम यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं वो एयर है, जो कि फ्रीली अवेलेबल है। तो ये काफ़ी सस्ता होता था आपके दूसरे सर्किट ब्रेकर कंपैरिजन में, जैसे कि ऑयल सर्किट ब्रेकर के कंपैरिजन में। और ऑयल सर्किट ब्रेकर के कंपैरिजन में अगर आप देखोगे तो ये फायर हैजर्ड से जो है ना आग वाग लगने का खतरा जो है इसमें बहुत कम होता है, बहुत सेफ होता था ये। और इसका जो रिस्पॉन्स टाइम है, कितना जल्दी ये फॉल्ट को क्लियर कर रहा है, वो भी काफ़ी क्विक है, मतलब विद इन टू साइकिल। एक साइकिल जो है आपका 20 मिली सेकेंड का होता है, यानी कि 40 मिली सेकेंड के अंदर जो है आपका काम तमाम कर देगा ये। तो ये सारी अच्छी बातें थी, इसी वजह से इसका 50 साल तक जो है ये चलन में रहा, फाइव डेकेड तक। फिर क्या हुआ, फिर S F six circuit breaker आया। अब S F six circuit breaker में जो है बहुत सारी अच्छी बातें हैं और साथ ही साथ जो एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर है उसमें कुछ कमी था जो S F six circuit breaker जो है पूरा कर रहा था। तो भाई क्या कमी था इसमें? जनरली दो कंप्रेसर यूज में लिया जाता है। एक तो आपका मेन कंप्रेसर होता है जो एयर को कंप्रेस करके रिजर्वायर में आपका डाल रहा होता है, और दूसरा आपका स्टैंड बाय कंप्रेसर होता है, बैकअप के लिए हम यूज़ कर रहे होते हैं। और जब ये ऑपरेट होता है, यानी कि जब ये सर्किट को ब्रेक कर रहा होता है, तो उस वक्त ये बहुत ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट करता है, बहुत ज़्यादा आवाज़ निकालता है। इतना ज़्यादा निकालता है कि अगर रेसिडेंशियल एरिया के आसपास है आपका, तो आपको अलग से जो है नॉइज़ सेपरेशन डिवाइस को जो है यूज़ करने की ज़रूरत पड़ जाती है। तीसरा जो है इसमें जो है आपको करंट चॉपिंग का प्रॉब्लम देखने मिलता है। ये करंट चॉपिंग क्या होता है, जैसा कि आपको पता है कि जो एसी है, अल्टरनेटिंग करंट, ये अपने वैल्यू को जो है बदल रहा होता है, ये इंक्रीज़ हो रहा होता है, डिक्रीज़ हो रहा होता है, फिर अपने डायरेक्शन को बदल रहा होता है। तो ये जो पॉइंट है जहाँ पे करंट आपका ज़ीरो हो जाता है, तो इस पॉइंट को हम नेचुरल करंट ज़ीरो बोलते हैं। तो ये नेचुरल ज़ीरो पॉइंट जो है, हम चाहते हैं कि जब सर्किट ब्रेक हो रहा होगा ना तो इस पॉइंट पे ब्रेक हो, और अगर इससे पहले ब्रेक हो जाता है तो उसे जो है हम करंट चॉपिंग कहते हैं। तो देखिए करंट चॉपिंग की वजह से ना काफ़ी सारा प्रॉब्लम आपको देखने मिलता है। काफ़ी हाई वोल्टेज जो है इंड्यूस होता है, जिसे री-स्ट्राइकिंग voltage कहा जाता है। ये किस लिए होता है, क्योंकि आपका जो सिस्टम है ना, पावर सिस्टम, वो काफ़ी हाईली इंडक्टिव इन नेचर होता है। और आपको इंडक्टर के बारे में हमने ऑलरेडी बता रखा है कि इसका नेचर होता है ये सडन करंट का चेंज को अलाउ नहीं करता है। अगर अचानक से करंट को आप जीरो करने की कोशिश करते हैं तो ये इतना ज़्यादा वोल्टेज को इंड्यूस करेगा ना कि उस करंट को जो है मेंटेन कर सके। तो इतना हाई वोल्टेज इंड्यूस होगा कि जो वापस से आपका जो एयर है उसमें आर्क जनरेट होने का खतरा रहता है। हालांकि इस करंट chopping को जो है कम करने के लिए, एलिमिनेट करने के लिए हम स्विचिंग रेजिस्टेंस को यूज़ कर रहे होते हैं पैरेलली, बट फिर भी जो है आपको ये करंट chopping आपको देखने मिलता है जो S F six circuit breaker में जो है आपको देखने नहीं मिलता है। अब देखिए यहाँ से जो है ना आपके डिफरेंट गवर्नमेंट एग्जाम में जो है एक क्वेश्चन फ्रेम की जा सकती है कि करंट chopping जो है कौन से सर्किट ब्रेकर में देखने मिलता है। तो याद रखिएगा, एक तो आपको Air Blast Circuit Breaker आपने देखा उसमें देखने मिलता है, दूसरा जो है आपको वैक्यूम सर्किट ब्रेकर में भी ये करंट chopping देखने मिलता है। तो ये कुछ रीजन थे जिसकी वजह से जो है आज के टाइम पे Air Blast Circuit Breaker आपको उतना ज़्यादा देखने नहीं मिलता है। बट ऐसा भी नहीं है, बात कुछ ऐसी है कि भैया अभी हमारे पास S F six circuit breaker है जो काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। अब ये कैसे कितना ज़्यादा बेहतर है, ये किस तरीके से काम करता है, इसके ऊपर ऑलरेडी हमने वीडियो बना रखा है, तो यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। सबस्टेशन में कौन कौन से इक्विपमेंट यूज़ में लिया जाता है इसके ऊपर भी ऑलरेडी हमने डिटेल वीडियो बना रखा है, तो आप राइट वाले वीडियो को क्लिक करके देख सकते हैं। मिलते हैं ऐसे ही किसी वीडियो में, till then take care, bye bye.